नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका रिक्रूटमेंट जॉब इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, bank note press Dewas की तरफ से यहाँ पर बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट निकल के आ चुकी है। दोस्तों, प्रेस नोट जो है, मतलब जहाँ पर बैंक में नोट प्रिंट होती है देवास की प्रेस में, वहाँ पे बहुत ही बढ़िया यहाँ पे जॉब्स निकल के आ चुकी है, बहुत सारे पोस्ट निकल के आ चुकी है दोस्तों। और यहाँ पर सैलरी भी बहुत अच्छी मिलने वाली है और सारी चीज़ें बहुत ही अच्छी है। तो कौन कौन सी चीज़ें चलो देख लेते हैं कि क्या सैलरी मिलने वाली है, कौन कौन सी पोस्ट निकल के आ चुकी है, कितनी सारी पोस्ट है और फीस कितनी लगने वाली है, सारी चीज़ें हम लोग आज की वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो का अंत तक जरूर देखिए। तो दोस्तों चलो देख लेते हैं डायरेक्टली Official Notification पे। तो चलो मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ Official Notification, एक एक करके हम लोग देख लेंगे। तो आप देख सकते हैं आपके सामने ओपन है bank note press Dewas MP की तरफ से निकली हुई ये रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो रिक्रूटमेंट निकल के आ चुकी है वो कौन कौन सी पोस्ट है, चलो सारी चीज़ें हम लोग देख लेते हैं। तो पहली जो पोस्ट है वो वेलफेयर ऑफिसर की है दोस्तों। यहाँ पर एक पोस्ट निकल के आ चुकी है और इसके लिए जो सैलरी मिलने वाली है वो है उनतीस हज़ार सात सौ चालीस रुपये से लेके एक लाख तीन हज़ार रुपये तक यहाँ पे आपको सैलरी मिलने वाली है। और दोस्तों दूसरी जो पोस्ट है सुपरवाइज़र इंक फैक्ट्री के लिए, तो दोस्तों वो भी एक पोस्ट निकल के आ चुकी है और उसके लिए सैलरी मिलने वाली है सत्ताईस हज़ार छः सौ से लेके ninety five thousand nine hundred ten, मतलब पचानवे हज़ार नौ सौ दस रुपये तक यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है। और तीसरी जो पोस्ट है सुपरवाइज़र इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए, वो भी एक पोस्ट निकल के आ चुकी है दोस्तों। और इसीलिए भी जो सैलरी मिलने वाली है वो है सत्ताईस हज़ार छः सौ से लेके ninety five thousand nine one zero, मतलब पचानवे हज़ार नौ सौ दस रुपये तक। तो दोस्तों ये जो तीन पोस्ट है इसके लिए जो अपर एज लिमिट है, मतलब आपका ज़्यादा से ज़्यादा उम्र कितनी होनी चाहिए, तो यहाँ पर तीस साल दी गया है, मतलब तीस साल के ऊपर आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों चौथी जो पोस्ट निकल के आ चुकी है वो है जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट की पोस्ट और वो कुल मिला के पंद्रह पोस्ट है और उसके लिए जो सैलरी मिलने वाली है वो है इक्कीस हज़ार पाँच सौ चालीस से लेके सतहत्तर हज़ार एक सौ साठ रुपये यहाँ पे सैलरी आपको देखने को मिलती है। और इसके लिए जो एज लिमिट है वो मैक्सिमम एज आपका यहाँ पे अट्ठाईस साल होना चाहिए, मतलब ट्वेंटी एट ईयर्स के ऊपर आपका एज नहीं होना चाहिए। दोस्तों अगली जो पोस्ट है आप देख सकते हैं पाँच नंबर की पोस्ट है जूनियर टेक्नीशियन इंक फैक्ट्री के लिए और वो कुल मिला के साठ पोस्ट निकल के आ चुकी है और उसके लिए जो सैलरी मिलने वाली है वो है अठारह हज़ार सात सौ अस्सी से लेके सड़सठ हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये तक सैलरी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। और उम्र जो है वो एज लिमिट जो है वो है ट्वेंटी फाइव ईयर्स, मतलब पच्चीस साल के ऊपर आपकी सैलरी नहीं होनी चाहिए। दोस्तों छठी पोस्ट जो है जूनियर टेक्नीशियन प्रिंटिंग के लिए निकल के आ चुकी है और प्रिंटिंग में आपको जूनियर टेक्नीशियन के तौर पर यहाँ पे जॉब जो है वो तेईस पोस्ट निकल के आ चुकी है और तेईस पोस्ट के लिए सैलरी आपको यहाँ पे सेम मिलने वाली है अठारह हज़ार सात सौ अस्सी से लेके सड़सठ हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये तक यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है दोस्तों। और एज लिमिट की बात करें तो आपको ट्वेंटी फाइव ईयर्स के ऊपर यहाँ पे एज नहीं होना चाहिए।
दोस्तों, सातवीं जो पोस्ट है वो जूनियर टेक्नीशियन की है, लेकिन वो है इलेक्ट्रिकल या तो फिर IT department से, और उसके लिए टोटल पोस्ट है पंद्रह और उसकी जो सैलरी है वो सेम है अठारह हज़ार सात सौ अस्सी से लेके सड़सठ हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये तक सैलरी आपको मिलने वाली है। और यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो ट्वेंटी फाइव ईयर्स के ऊपर आपका एज नहीं होना चाहिए। और दोस्तों, आखिरी जो पोस्ट है वो जूनियर टेक्नीशियन मैकेनिकल या तो फिर एसी के लिए है, अकाउंटेंट के लिए, और वो टोटल पोस्ट है पंद्रह और इसके लिए जो सैलरी मिलने वाली है वो भी है अठारह हज़ार सात सौ अस्सी से लेके सड़सठ हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये तक। और आपको यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो ट्वेंटी फाइव ईयर्स यहाँ पे एज लिमिट आपका होना चाहिए, मतलब ट्वेंटी फाइव के ऊपर आपका एज नहीं होना चाहिए, तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, और दो पोस्ट जो है अलग-अलग वो निकल के आ चुके हैं, तो कौन-कौन से पोस्ट है चलो इसके बारे में बात करते हैं। तो आप देख सकते हैं दूसरी जो पोस्ट है, नवी पोस्ट जो है वो सेक्रेटरियल असिस्टेंट की पोस्ट है और वो एक पोस्ट निकल के आ चुकी है, लेकिन इसके लिए सैलरी जो है वो तेईस हज़ार नौ सौ दस रुपये से लेके पचासी हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये तक यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है। और इसके लिए एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर अट्ठाईस साल आपका एज लिमिट दिया गया है, मतलब अट्ठाईस साल के ऊपर आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए। और दोस्तों, आखिरी जो पोस्ट है वो जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की पोस्ट निकल के आ चुकी है, वो टोटल तीन पोस्ट है और इसके लिए जो सैलरी मिलने वाली है वो इक्कीस हज़ार पाँच सौ चालीस से लेके सतहत्तर हज़ार एक सौ साठ रुपये यहाँ पे आपको सैलरी मिलने वाली है। और वो है एज लिमिट की बात करें तो अट्ठाईस अप्रैल मतलब अट्ठाईस ईयर्स के ऊपर आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए, अट्ठाईस साल के अंदर आपकी उम्र है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो आप देख सकते हैं ओपनिंग जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन की ओपनिंग हो चुकी है बारह मई को, आज है ग्यारह मई, मतलब कल से स्टार्ट होने वाली है ओपनिंग, तो कल से ग्यारह बजे से आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और लास्ट डेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी बारह पाँच से लेके ग्यारह छः तक, मतलब ग्यारह जून तक आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। फीस भरने के लिए भी सेम डेट है, आपको बारह पाँच से लेके ग्यारह जून तक आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, फीस भर सकते हो। और टेंटेटिव आपकी जो टेस्ट है स्टेनोग्राफी की और टाइपिंग टेस्ट जो होने वाली है उसकी जो टेंटेटिव डेट है वो है जुलाई या तो फिर अगस्त, दोनों में से जुलाई अगस्त में आपकी यहाँ पे टेस्ट होगी। और टेंटेटिव डेट जो है ऑनलाइन एग्जामिनेशन की वो भी यहाँ पे दी गई है जुलाई या फिर अगस्त, जुलाई या अगस्त में दोनों में से किसी एक महीने में आपकी यहाँ पे टेस्ट होगी स्टेनो की, टाइपिंग की। और दूसरी बात यहाँ पे ऑनलाइन एग्जाम भी सेम आपको जुलाई अगस्त में ही होने का चांस है, मतलब जुलाई अगस्त में आपकी पूरी हो जाएगी। दोस्तों अगली बात करें तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या दिया गया है तो उसके बारे में बात करते हैं। वेलफेयर ऑफिसर के लिए यहाँ पर आप देखेंगे तो आपकी यहाँ पे ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है और उसके साथ ही साथ हम लोग अगर बात करें तो डिग्री या डिप्लोमा आपका सोशल साइंस में किया होना चाहिए तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ आपको हिंदी का नॉलेज होना ज़रूरी है बोलने में और लिखने में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। यह है वेलफेयर ऑफिसर के लिए।
दूसरी जो पोस्ट थी सुपरवाइज़र इंक फैक्ट्री के लिए, तो वहाँ पर देखा जाए तो आपका जो क्वालिफिकेशन है वो first class full time diploma किया होना चाहिए था, वो भी डेस्टफुल टेक्नोलॉजी में या फिर पेंट टेक्नोलॉजी में या फिर सरफेस कोटिंग टेक्नोलॉजी में अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। दूसरी बात, अगर आप बी बी टेक या बी बी एस सी इंजीनियरिंग आपने किया है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। फुल टाइम बी एस सी होनी चाहिए केमिस्ट्री में, तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों अगली जो पोस्ट थी सुपरवाइज़र इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए, तो उसके लिए जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका first class full time diploma किया होना चाहिए इंजीनियरिंग में, इन आईटी या कंप्यूटर इंजीनियरिंग में, तो आप ये अप्लाई कर सकते हो। और हायर क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका बी बी टेक या बी किया होना चाहिए, या तो फिर बीएससी इंजीनियरिंग आपने किया है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, लेकिन उसके लिए रिवेलिंग ट्रेड का आपको यहाँ पे होना ज़रूरी है। मतलब आईटी के लिए आपको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का ही ट्रेड होना चाहिए, तो आप बीएससी आईटी किया है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों अगली जो पोस्ट थी जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट की, तो इसलिए भी आप देख सकते हैं ग्रेजुएट आपका होना चाहिए एटलीस्ट 55% मार्क्स के साथ में, और वो भी कंप्यूटर नॉलेज के साथ में आपका टाइपिंग स्पीड भी अच्छा होना चाहिए। कंप्यूटर पे 40 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और 30 मिनट्स 30 वर्ड्स पर मिनट हिंदी में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों अगली जो पोस्ट थी जूनियर टेक्नीशियन इंक फैक्ट्री के लिए, तो उसी के लिए जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे फुल टाइम आपका आईटीआई किया होना चाहिए, सर्टिफिकेट आपका आईटीआई का होना चाहिए, या तो फिर डेस्टफुल टेक्नोलॉजी या पेंट टेक्नोलॉजी या सरफेस कोटिंग टेक्नोलॉजी में अगर आपने आईटीआई किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और या तो फिर प्रिंटिंग इंक टेक्नोलॉजी में अगर आपने किया है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो आपके लिए यहाँ पे बहुत सारे चांसेस है, उसमें से अगर किसी में आपने किया है आईटीआई तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, आपके लिए पोस्ट ये फिक्स रहेगी। दोस्तों दूसरी जो पोस्ट है जूनियर टेक्नीशियन प्रिंटिंग के लिए, तो प्रिंटिंग के लिए भी यहाँ पे आपका फुल टाइम आईटीआई सर्टिफिकेट आपका किया होना चाहिए और ट्रेड वही सेम होना चाहिए, जैसे कि लिए तो ऑफसेट मशीन माइंडर या लेटर प्रेस मशीन माइंडर या ऑफसेट प्रिंटिंग, इसमें से अगर आपने किसी में आईटीआई किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों जूनियर टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल आईटी के लिए जो पोस्ट निकलती है उसके लिए आपका full time ITI certificate in electric का होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स का, along with one year NAC certificate from NCVT, एक साल का एनएसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए वो एनसीवीटी का, तो आप अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों अगली जो पोस्ट थी जूनियर टेक्नीशियन मैकेनिकल एसी के लिए, मतलब अकाउंटेंट के लिए, तो फुल टाइम आईटीआई सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए फिटर में, या तो फिर मैकेनिस्ट टर्नर में, या इंस्ट्रूमेंटल मैकेनिकल में, या mechanic motor vehicle along with one years experience आपका होना चाहिए, एनएसी होना चाहिए सर्टिफिकेट आपके पास में, तो आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों जो लास्ट की पोस्ट थी सेक्रेटरियल असिस्टेंट की, उसके लिए आपको यहाँ पे ग्रेजुएट होना चाहिए 55% मार्क्स के साथ में, साथ ही साथ आपका कंप्यूटर नॉलेज भी होना चाहिए, और आपको स्टेनोग्राफी का इंग्लिश में या तो फिर हिंदी में 80 वर्ड पर मिनट का आपका यहाँ पे स्पीड होना चाहिए, और टाइपिंग का 40 वर्ड्स पर मिनट का यहाँ पे आपको स्पीड होना चाहिए इंग्लिश और हिंदी में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों आई होप मैंने सारी चीज़ें आपको बताई।
और आपने आपके सारी चीज़ें ध्यान में आई होगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए और अगर आप सचमुच गवर्नमेंट जॉब पाना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के नीचे आपको रेड कलर का बटन मिलेगा, उसको दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन आएगा, उसको दबा के ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि जैसे मैं नया वीडियो बनाऊँ उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नए जॉब के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।